Hello friends, welcome back. आज मैं शेयर करूंगी क्रिस्पी चिली पोटैटो की रेसिपी। यह हम लोग रेस्टोरेंट में जाके तो खाते हैं, लेकिन घर पे अगर बनाना चाहते हैं तो पोटैटो जो है वो क्रिस्पी नहीं रहता है। तो आज मैं कुछ टिप्स भी शेयर करूंगी ताकि आपके पोटैटो भी इसको बनाने के बाद क्रिस्पी रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने इधर चार आलू ले लिया है मीडियम साइज़ का। इसको मैंने धोकर छील कर रख दिया है। तो अभी इसको काट लेंगे। किस तरीके से काटना है देख लीजिए। टॉप और बॉटम पार्ट जो है उसको थोड़ा थोड़ा करके कट कर लेंगे ताकि जो फ्राइज़ के साइज़ हो वो इवन हो। अभी इसको लंबाई में इस तरीके से काट लेंगे। जिस तरीके से हम लोग फ्रेंच फ्राई के लिए आलू काटते हैं तो उसी तरीके से काटेंगे, बस हल्का सा मोटा रहेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने काट लिया है, साइज़ ऐसा रहेगा। और काटने के तुरंत बाद इसको पानी में डाल देंगे। आप चाहे तो पानी में थोड़ा सा बर्फ़ भी रख सकते हो, इससे जो आलू है वो काला नहीं पड़ेगा। सारे आलू को मैंने इस तरीके से काट लिया है और अभी इसको तीन चार बार साफ़ पानी से धो लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाए। तो इसको मैं वॉश कर लूँगी। और एक सॉसपैन में मैंने पानी उबालने के लिए रख दिया है। इसमें मैंने स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा वाइट विनेगर डाल दिया है, वन टेबल स्पून के करीब। अभी पानी में जब उबाल आ जाए तभी इसमें आलू को डाल देंगे। आलू डालने के बाद उबाल आ जाए उसके बाद इसको पाँच मिनट तक बॉईल करना है हाई फ्लेम पर, ताकि आलू जो है वो फिफ्टी परसेंट डन हो जाए। तो पाँच मिनट हो चुका है, अभी इसको उतार लेंगे और इसको थोड़ा सा साफ ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जो है वो बंद हो जाए और आलू जो है वो अंदर से पकना भी बंद हो जाए। तो इसको मैंने एक जाली में ले लिया है। अभी इसको पंखे के नीचे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए और बिल्कुल ठंडा हो जाए। अभी इसको एक बड़े से बोल में ले लेंगे आलू को और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ताकि आलू में भी थोड़ा सा स्वाद आ जाए। एक बड़ा सा बोल में ले ताकि इसको टॉस करना आसान हो। इसको इस तरीके से टॉस करेंगे ताकि सारे आलू में नमक और लाल मिर्च पाउडर लग जाए। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लावर डालेंगे इस तरीके से और इसको थोड़ा सा चला लेंगे ताकि सारे आलू में कॉर्नफ्लावर अच्छे से कोट हो जाए। और इस प्रोसेस को हम लोग रिपीट करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी का छींटा देंगे ताकि ये हल्का सा गीला हो जाए और उसके बाद फिर से इसमें कॉर्नफ्लावर का कोटिंग करेंगे। तो इसी तरीके से करेंगे, देख सकते हो। और इस प्रोसेस को तीन से चार बार रिपीट करेंगे। थोड़ा कॉर्नफ्लावर डालेंगे, फिर से इसको शेक कर लेंगे।
देखिए ये फाइनली रेडी है और आलू देख सकते हैं अच्छे से कोट हो चुका है। इसी तरीके का होना चाहिए। अभी इसको फ्राई करेंगे। ऑयल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर दिया है। एक छोटा आलू डाल के देख लेंगे। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म है। अभी इसमें आलू को फ्राई कर लेंगे। मैंने दो बैचेस में फ्राई किया है। फ्लेम को मीडियम रखते हुए फ्राई करेंगे। एट्टी परसेंट तक आलू जो है वो कुक हो जाएगा। बाद में आलू को फिर से हम लोग फ्राई करेंगे ताकि सर्व करने के टाइम ये आलू जो है क्रिस्पी रहे। तो देखिए फास्ट बैच जो है वो फ्राई हो चुका है। तो अभी इसको निकाल के एक जाली में रख देंगे ताकि जो एक्सेस ऑयल है वो भी निकल जाए और आलू ओवर कुक ना हो और सौगी भी ना हो। अच्छे से ठंडा कर लेंगे। इसको दोबारा फिर से फ्राई करेंगे। सेम तरीके से मैंने सारे आलू को फ्राई कर लिया है। तो एक झारे में इसको रख दिया है मैंने। तो अभी आलू को साइड में रखेंगे और सॉस को रेडी कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक बोल में टू टेबलस्पून टोमेटो केचप ले लिया है। वन टेबलस्पून लिया है सोया सॉस और वन टीस्पून मैंने ग्रीन चिली सॉस लिया है। अगर आपके पास रेड चिली सॉस है, वो भी आप ले सकते हो, उससे भी कलर बहुत अच्छा आता है। मेरे पास जो था मैं वही यूज़ किया है और वन टीस्पून विनेगर ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, आधा कप के करीब। और इसमें हाफ़ टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लावर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सॉस अगर रेडी हो तो बहुत जल्दी से ये चिली पोटैटो बन जाता है। अभी इसको साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई मैंने ले लिया है, इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, करीब वन टेबल स्पून मैंने ऑयल ले लिया है। इसमें मैंने डाल दिया है वन टेबल स्पून चॉप किया हुआ गार्लिक और वन टेबल स्पून चॉप किया हुआ जिंजर और दो ग्रीन चिली को मैंने चॉप करके रखा था, वो भी ऐड कर दिया है। ये ऑप्शनल है, अगर तीखा पसंद है तो डालें। इसको मैंने चलाते हुए दो मिनट तक भून लिया है। जब अच्छा सा स्मेल आने लगे जिंजर और गार्लिक का, तभी इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को मैंने जूलियन में कट किया है और थोड़ा मोटा कट किया है और कैप्सिकम भी डाल दिया है। सेम तरीके से कैप्सिकम को भी कट किया है और इसे डाल के इसको एक से दो मिनट हाई फ्लेम में चलाते हुए पकाना है। इसका क्रंचीनेस रहेगा, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है। अभी जो तैयार किया हुआ सॉस का मिश्रण है उसको डाल देंगे। थोड़ा सा मिला लेंगे क्योंकि कॉर्नफ्लावर कई बार नीचे बैठ जाता है। तो इसमें मैंने और थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। अभी इसको हाई फ्लेम में चला लेंगे जब तक ना इसमें उबाल आ जाए।
ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि सॉसेस में ऑलरेडी नमक है और चीनी डाल दिया है वन टीस्पून। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालें। हाफ़ टी स्पून मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। इसको दो से तीन मिनट पकाएँगे, उससे ही जो कॉर्नफ्लावर है वो अच्छे से पक जाएगा और ये भी ग्रेवी भी गाढ़ा हो जाएगा। तो ये रेडी हो गया है, अब इसको साइड में रखेंगे और जो आलू है उसको डबल फ्राई करेंगे। दोबारा से फ्राई करने के लिए ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर ले और इस बार इसको हाई फ्लेम में ही फ्राई करेंगे। पाँच मिनट में ये फ्राई हो जाएगा। सारा आलू को मैंने एक साथ ही डाल दिया है। इसको दोबारा से फ्राई करने से आलू जो है बहुत क्रिस्पी बनता है तो आप आलू इस तरीके से ज़रूर बनाएँ। और सॉस भी हमारा रेडी है तो ये जब फ्राई हो जाएगा इसको तुरंत सॉस में ऐड कर देंगे। ये हो चुका है तो अभी इसको डायरेक्ट निकाल के सॉस में डालेंगे। और सॉस में डालने के बाद इसको ज़्यादा नहीं कुक करना है, जस्ट इसको मिक्स कर लेना है थर्टी सेकेंड के लिए तो ये रेडी हो जाएगा। इस तरीके से ज़रूर बनाएँ तो आलू जो है आपका क्रिस्पी रहेगा। ऊपर से थोड़ा सा मैंने स्प्रिंग अनियन और थोड़ा सा सेसमी सीड यानी कि तिल डाल दिया है, सफ़ेद तिल। ये ऑप्शनल है, आपके पास अगर हो तो आप डालें। तो अभी इसको सर्व कर देंगे। ये रेसिपी आपको कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ ही रहिएगा। मैं मिलूँगी एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.